हेलो साथियों, AIM GURUKUL पर मैं अंकित आप सभी साथियों का हार्दिक स्वागत करता हूं, हार्दिक अभिनंदन करता हूं। साथियों, आपका यूपी पीर एग्जामिनेशन बहुत ही बेहतरीन ढंग से संपन्न हो गया है और इसमें जो भी अभ्यर्थी सम्मिलित हुए इस परीक्षा में उन सभी के उज्जवल भविष्य की मैं कामना करता हूं। अब साथियों, आपका पूरा पूरा ध्यान केंद्रित होगा UPSI पर और यूपी ट्रिपल एस सी पर। और यूपी ट्रिपल एस सी की बहुत जो लंबे समय से आपकी लंबित भर्तियां जिसकी हम सभी प्रतीक्षा कर रहे हैं, जिसके अंतर्गत आपको उत्तर प्रदेश लेखपाल हो गया, ग्राम विकास अधिकारी हो गया और इसी के साथ ही साथ आपकी LOWER PCS जैसे भर्ती देखने को मिलेगी, ऐसी उम्मीद जताई जा रही है। और इन सभी भर्तियों में क्या होगा, क्योंकि आपके प्रदेश स्तर की सारी भर्तियां रहेंगी तो इसमें क्या होगा कि आपके उत्तर प्रदेश के सामान्य ज्ञान से संबंधित प्रश्न आपके पूछे जाएंगे। हालांकि बात किया जाए तो आपका जो यूपीपी हुआ था इसमें भी आपके उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान से संबंधित प्रश्न आपके पूछे गए थे, जिसे हम लोग UP GK के नाम से जानते हैं, वहाँ से आपका क्वेश्चन पूछा जाता है। और इसी वजह से आज हम लोग इस वीडियो में UP GK के very very most important question देखने का प्रयास करेंगे। ऐसे क्वेश्चन हैं जो अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, अपने आप में परिपूर्ण हैं, अपने आप में संपूर्ण हैं और ऐसे क्वेश्चन को हम लोग आज का देखने का प्रयास करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। और आज का अपना पहला शानदार सा क्वेश्चन कह रहा है कि सूरसेन महाजनपद की राजधानी क्या थी। किसकी? सूरसेन महाजनपद की राजधानी आपको क्या देखने को मिलती है, यह आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है। ऑप्शन दे रखा है कि पोतन, दूसरा ऑप्शन दे रखा है विराट नगर, ऑप्शन नंबर तीसरा करा मथुरा या ऑप्शन नंबर चौथा करा इंद्रप्रस्थ। तो इसमें सूरसेन महाजनपद की राजधानी क्या होगी यह आपको बताना है। तो देखिए भाई, जब हम बात करते हैं प्राचीन इतिहास की, किसके प्राचीन इतिहास की बात करते हैं और उसके अंतर्गत जब हम लोग देखते हैं कि एक चैप्टर मिलता है हम लोगों को, कौन सा महाजनपद, कौन सा महाजनपद काल नाम का एक चैप्टर मिलता है। और उसके अंतर्गत जब हम लोग देखते हैं तो उसका हम लोग जब अध्ययन करते हैं तो हमें पता चलता है कि आपके दो ग्रंथ कौन कौन से आपके अंगुत्तर निकाय और भगवती सूत्र से आपकी जानकारी मिलती है कि उस समय जो तात्काल तात्कालिक भारत था उसमें आपके सोलह महाजनपद देखने को मिलते हैं। हालांकि कई साहित्य ऐसे भी हैं जहां से आपके बाईस महाजनपद होने को उल्लेख मिलता है, लेकिन सर्वाधिक मत किसको मिलता है, आपके अंगुत्तर निकाय और भगवती सूत्र को कि सोलह महाजनपद आपके भारत में स्थित थे। अच्छा, इन सोलह महाजनपद में से क्या था, जो सर्वाधिक महाजनपद आपको देखने को मिलते थे वो संजोग की बात है, सौभाग्य की बात है कि अपने उत्तर प्रदेश राज्य के अंतर्गत जो अपनी सीमा उस समय की थी उस सीमा के अंतर्गत आपके आठ महाजनपद देखने को मिलते थे। कितने महाजनपद? आठ महाजनपद आपको देखने को मिलते थे। तो यहाँ करा सूरसेन महाजनपद की राजधानी क्या थी, तो इसमें कौन सा करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीसरे की अगर हम बात करें, यानी कि सूरसेन महाजनपद जो आपका था उसकी राजधानी क्या हो जाएगी, उसकी राजधानी हमको मथुरा के रूप में देखने को मिलती है। किस रूप में देखने को मिलती है? मथुरा के रूप में देखने को मिलती है। अगर पोटन की बात किया जाए तो एक अस्मक महाजनपद था, उसकी राजधानी हो जाती थी पोटन। विराट नगर की बात किया जाए तो मत्स्य जनपद था, महाजनपद था, इसकी राजधानी हो जाती थी विराट नगर। और अगर इंद्रप्रस्थ की बात किया जाए तो इंद्रप्रस्थ की अगर बात किया जाए तो इंद्रप्रस्थ अपने आप में क्या थी, एक राजधानी थी जो कि कुरु महाजनपद थी। कौन सा? कुरु महाजनपद की राजधानी आपको इंद्रप्रस्थ के रूप में देखने को मिलती थी। तो यहाँ पे आपसे पूछा कि सूरसेन महाजनपद की राजधानी क्या थी, तो सीधी सी बात है भैया वहाँ हो जाएगी आपकी मथुरा। क्या हो जाएगी? मथुरा हो जाएगी। चलते हैं आगे अपने आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर, और अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है कि स्वराज पार्टी की स्थापना कहाँ की गई थी। क्वेश्चन नंबर दूसरा आपका है, स्वराज पार्टी की स्थापना कहाँ की गई थी। ऑप्शन नंबर पहला करा लखनऊ, ऑप्शन नंबर दूसरा करा कानपुर, ऑप्शन नंबर तीसरा करा झांसी, या ऑप्शन नंबर चौथा करा प्रयागराज। तो बताना है कि स्वराज पार्टी की स्थापना निम्नलिखित में से किस जगह पर की गई थी। तो देखो भाई, इसकी जो कहानी थी कुछ इस तरीके थे कि 1920 में आपका असहयोग आंदोलन शुरू कर दिया जाता है। कब? 1920 में आपका असहयोग आंदोलन शुरू कर दिया जाता है। और इसके जो नेता थे वो थे आपके महात्मा गांधी जी। कौन रहते हैं? महात्मा गांधी जी। संजोग से क्या हुआ कि तारीख आती है 5 फरवरी 1922। क्या आती है? 5 फरवरी 1922। और इस तारीख में क्या हुआ कि उत्तर प्रदेश के गोरखपुर नामक जनपद में चौरी चौरा नामक स्थान पर एक कांड हो गया, जिसको हम लोग चौरी चौरा कांड के नाम से जानते हैं। इस घटना से आहत होकर, दुखी होकर महात्मा गांधी ने 12 फरवरी 1922 को असहयोग आंदोलन स्थगित कर दिया। ठीक है, अब इनके एकाएक इस आंदोलन को स्थगित कर देने से बाकी जो नेता लोग इसमें जुड़े हुए थे उनको बहुत ही गहरा दुख पहुंचा। इसमें आपके कौन-कौन थे? इसमें आपके थे मोतीलाल नेहरू जी, ठीक है। इसके साथ साथ कौन थे? चितरंजन दास जी थे, मा, मालवीय साहब थे अपने। तो हुआ ये कि 1923 में, कब? 1923 साल आता है, कब आता है? 1923 साल आता है। और इसके, इसमें क्या होता है कि चितरंजन दास और पंडित मोतीलाल नेहरू जी मिलकर 1923 में उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद जनपद में, कहाँ पर? इलाहाबाद जनपद में स्वराज पार्टी की स्थापना कर देते हैं। ठीक है, अगर इसमें बात किया जाए चितरंजन दास जी की, तो चितरंजन दास जी इस पार्टी के अध्यक्ष हो जाते हैं, और जबकि अगर मोतीलाल नेहरू जी की बात किया जाए तो ये सेक्रेटरी हो जाते हैं, सचिव हो जाते हैं। तो स्वराज पार्टी की स्थापना कहाँ की गई थी? तो स्वराज पार्टी की स्थापना आपकी की जाती है प्रयागराज में। कहाँ की जाती है? प्रयागराज में, तात्कालिक इलाहाबाद नामक स्थान पर। ओके, बहुत बढ़िया आपका क्वेश्चन है। चलते हैं आगे, और आज का अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, शानदार सा क्वेश्चन होगा। कह रहा है कि भारत छोड़ो आंदोलन में समानांतर सरकार की स्थापना कहाँ हुई थी? ठीक है, कह रहा भैया जो भारत छोड़ो आंदोलन आपका हुआ था इसमें समानांतर सरकार की स्थापना कहाँ हुई थी वह आपको बताना है। ऑप्शन नंबर पहला कह रहा इलाहाबाद, ऑप्शन नंबर दूसरा कह रहा बलिया, ऑप्शन नंबर तीसरा कह रहा लखनऊ, या ऑप्शन नंबर चौथा कह रहा फैजाबाद। तो भारत छोड़ो आंदोलन में समानांतर सरकार की जो स्थापना थी वह कहाँ की गई थी? तो देखिए भाई, जो समानांतर सरकार की स्थापना की गई थी वह आपकी कहाँ की गई थी आपको बताना है।
तो शेरों की धरती बागी का देश बलिया जनपद उत्तर प्रदेश। कहाँ से की गई थी? बलिया जनपद आपके उत्तर प्रदेश से की गई थी। कहाँ से की गई थी? आपके बलिया से की गई थी। ऑप्शन नंबर दूसरा आपका करेक्ट हो जाएगा। और किसके नेतृत्व में की गई थी? किसके नेतृत्व में की गई थी? तो इनका नाम हो जाएगा चित्तू पांडे। क्या नाम हो जाएगा इनका? चित्तू पांडे जी के नेतृत्व में यह सरकार की स्थापना की गई थी, चित्तू पांडे जी के नेतृत्व में। और अगर बात किया जाए कब की गई थी, तो 19 अगस्त का भैया 19 अगस्त 1942 होता है। कब होता है? 1942 में चित्तू पांडे जी के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश के बलिया नामक स्थान पर भारत छोड़ो आंदोलन में समानांतर सरकार की स्थापना की गई थी। ठीक है, चलते हैं अपने आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और आज का शानदार सा क्वेश्चन क्या कह रहा है, करा के क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारतीय राज्यों में स्थान है। ठीक है, अगर बात करें तो ऑप्शन की कह रहा है पहला, ऑप्शन नंबर दूसरा कह रहा दूसरा, ऑप्शन नंबर तीसरा कह रहा तीसरा, या ऑप्शन नंबर चौथा कह रहा चौथा। ठीक है, तो क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारतीय राज्यों में कौन सा स्थान है? अच्छा, अगर हम भारत में राज्यों की बात करें, किसकी राज्यों की बात करें भारत में, तो यह आपके 28 राज्य और 8 यूटी यानी कि आपके केंद्र शासित प्रदेश के रूप में देखने को मिलते हैं। टोटल बात करें तो आपके 36 हो जाते हैं। तो जो आपके 28 स्टेट हैं, इनमें क्षेत्रफल की जब हम बात करते हैं तो इसमें उत्तर प्रदेश आपका किस नंबर पर आएगा, यह आपसे पूछा हुआ है। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, कई बार आपका एग्जाम में पूछा गया है। तो देखो भैया, जो सबसे बड़ा है वो कौन सा है? आपका राजस्थान है। कौन है? राजस्थान है। ठीक है, दूसरे नंबर पे कौन है? एमपी है। कौन है? एमपी है। तीसरे नंबर पे कौन है? आपका महाराष्ट्र है, जिसको हम लोग एमएच कहते हैं, शॉर्टकट में क्या कहते हैं? एमएच कहते हैं। और चौथे नंबर पे कौन हो जाता है? तो चौथे नंबर पे क्षेत्रफल के मामले में जो अपना टॉप पे आता है वह हो जाता है आपके, सौभाग्य का विषय है कि आपका उत्तर प्रदेश जो आपका राज्य है, यह क्षेत्रफल के नंबर में चौथे नंबर पर आपका आ जाता है। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर इसका बनने वाला है यह बन जाएगा आपका ऑप्शन नंबर चौथा, यानी कि आपके चौथे नंबर पर है उत्तर प्रदेश आपका, जो भारतीय राज्यों का क्षेत्रफल है उनके अनुसार। ठीक है, चलते हैं हमने आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और आज का अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि विंडम जलप्रपात कहाँ स्थित है? कौन सा विंडम जलप्रपात कहाँ स्थित है? ऑप्शन नंबर पहला कह रहा है पीलीभीत, ऑप्शन नंबर दूसरा कह रहा है मिर्जापुर, ऑप्शन नंबर तीसरा कह रहा है लखनऊ, या ऑप्शन नंबर चौथा कह रहा है गाजियाबाद। तो विंडम जलप्रपात आपका कहाँ देखने को मिलता है? सुपर डुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका, और एग्जामिनर का बहुत ही फेमस और रटा रटा इसका क्वेश्चन है। यह आपके पी, अपर पीसीएस तक में आपसे क्वेश्चन पूछ लेता है। तो विंडम जलप्रपात आपका कहाँ मिलता है? तो याद कर लीजिएगा मेरे बंधुओं, यह आपका कहाँ देखने को मिलता है? तो यह आपका मिर्जापुर में देखने को मिलता है। कहाँ देखने को मिलता है? मिर्जापुर में आपका विंडम जलप्रपात देखने को मिलता है। बहुत ही शानदार, बहुत ही जायकेदार क्वेश्चन था। चलते हैं आगे, और आज का नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस नदी को स्वर्ण नदी की संज्ञा दी जाती है? ठीक है भैया, ऑप्शन नंबर पहला करा यमुना, ऑप्शन नंबर दूसरा करा गोमती, ऑप्शन नंबर तीसरा करा सोन, या ऑप्शन नंबर चौथा करा केन। तो निम्नलिखित में से वह कौन सी नदी है जिसे स्वर्ण नदी की संज्ञा दी जाती है? ठीक है, स्वर्ण नदी की इसको संज्ञा देने के पीछे का जो इसका लॉजिक है वह यह है कि यहाँ पे सूक्ष्म मात्रा में आपके सोने के कण पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? सूक्ष्म मात्रा में सोने के कण पाए जाते हैं। अगर अत्यधिक मात्रा में यहाँ पे सोना पाए जाने लगे तो जैसे लोग नदियों में मछली मारने के लिए कटिया फंसा के बैठते हैं, वैसे कटिया कौन फंसाए मछली के लिए, लोग यहीं जाकर कूद जाएंगे और भर भर कर सोना निकाल निकाल कर ले आएंगे और बढ़िया से आभूषण बना बना करके पहनेंगे। लेकिन संजोग की बात ये है कि यहाँ जो आपको सोना मिलता है बहुत ही सूक्ष्म मात्रा में मिलता है। तो ऐसी कौन सी नदी है भैया? तो वो नाम उसका हो जाता है ऑप्शन नंबर तीसरा सोन नदी। कौन सा? सोन नदी हो जाता है। तो सोन नदी को आपके स्वर्ण नदी के भी नाम से जाना जाता है। अगर बात किया जाए सोन नदी की तो ये अमरकंटक के शेषा कुंड नामक स्थान से निकलती है। कहाँ से निकलती है? अमरकंटक से निकलती है। कहाँ से निकलती है? अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है आपकी सोन नदी। गंगा की सहायक नदी ही हो जाती है। और पटना के आरा में, कहाँ पर? पटना के आरा में ये गंगा नदी से जाकर के मिल जाती है। चलते हैं आगे अपने आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है? हथनी कुंड परियोजना किस नदी पर है? ठीक है, ऑप्शन नंबर पहला करा गंगा नदी, ऑप्शन नंबर दूसरा करा सरयू नदी, ऑप्शन नंबर तीसरा करा यमुना नदी, या ऑप्शन नंबर चौथा करा राम गंगा नदी। तो हथनी कुंड परियोजना आपकी किस नदी पर है यह आपको बताना है। तो देखो भैया, जो आपकी हथनी कुंड परियोजना हो जाती है इसका निर्माण होता है आपका उन्नीस सौ छियानवे से लेकर उन्नीस सौ निन्यानवे के बीच में। और यह जो परियोजना है आपकी हथनी कुंड, यह आपके यमुना नदी पर देखने को मिलती है। कहाँ देखने को मिलती है भैया? तो आपके यमुना नदी पर आपकी हथनी कुंड परियोजना देखने को मिलती है। अब बात करें कहाँ पर है, तो हरियाणा राज्य के अंतर्गत आपके यमुना नगर है, वहीं पर यह आपके हथनी कुंड परियोजना देखने को मिलती है। चलते हैं आगे अपने आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और कह रहा प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक वर्षा होती है? प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक वर्षा होती है? ऑप्शन नंबर पहला करा बांदा, ऑप्शन नंबर दूसरा करा वाराणसी, ऑप्शन नंबर तीसरा करा मुरादाबाद, ऑप्शन नंबर चौथा करा गोरखपुर। तो प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक वर्षा होती है आपको बताना है। तो जो प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा वाला जो आपका जिला है वह हो जाता है आपका गोरखपुर। कौन सा हो जाता है? गोरखपुर हो जाता है। आपके तराई बेल्ट में यह स्थित है गोरखपुर आपका जिला, और यहीं पर आपको सर्वाधिक वर्षा देखने को मिलती है। अगर बात किया जाए औसत वर्षा कितनी होती है, तो औसत जो होती है ये कितनी आपकी ये जो औसत वर्षा होती है एवरेज वर्षा जो आपकी होती है यह आपकी लगभग एक सौ चौरासी दशमलव सात सेंटीमीटर आपकी औसत वर्षा देखने को मिलती है गोरखपुर में। ठीक है, चलते हैं आगे अपने आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर और कह रहा है कि उत्तर प्रदेश की प्रमुख वाणिज्यिक फसल है। ऑप्शन नंबर पहला करा जूट, ऑप्शन नंबर दूसरा करा गन्ना, ऑप्शन नंबर तीसरा करा कपास या ऑप्शन नंबर चौथा करा तिलहन। ठीक है, तो उत्तर प्रदेश की प्रमुख वाणिज्यिक फसल कौन सी है? अच्छा, ये वाणिज्यिक फसल कौन सी होती है? तो देखिए, वाणिज्यिक फसल ऐसी फसल होती है कि जिसको कटाई के बाद किसान बहुत दिन तक अपने पास उसको नहीं रख सकता है। अगर बहुत दिन तक उसको अपने पास रखेगा तो उसके ह्रास में उसकी गुणवत्ता आदि में कमी आना शुरू हो जाएगी। तो ऐसी कौन सी फसल है कि जिसको काटते ही किसान क्या करता है, कोशिश करता है जल्दी से जल्दी हमारी क्या हो जाए, बिक जाए, मंडी में पहुंच जाए और पैसा जो हमारी जेब में आ जाए। तो अच्छा, उत्तर प्रदेश में उसका उत्पादन भी होना चाहिए। तो अगर जूट और कपास की बात किया जाए तो इसका उत्तर प्रदेश में उत्पादन जो होता है बहुत ही सीमित मात्रा में, बहुत ही अल्प मात्रा में होता है। तो यह दोनों तो आपके ऐसे ही नहीं होंगे, ये दोनों आपके जो है गलत हो गए ऑप्शन। अब बात किया जाए गन्ना और तिलहन। तिलहन को क्या करता है किसान मेरे पास रखे रहता है, लेकिन गन्ना एक ऐसी फसल है कि क्या होता है, अगर इसको कटाई के बाद बहुत दिनों तक अपने यहाँ रख दिया जाए तो गन्ना सूखने के कारण क्या होगा, ख़राब होने लगेगा और यह अपनी गुणवत्ता को खो देगा। और उत्तर प्रदेश की जो आपकी प्रमुख वाणिज्यिक फसल है वह संयोग से आपकी हो जाती है गन्ना। तो ऑप्शन नंबर दूसरा हमारा करेक्ट आंसर यहाँ पे बन जाएगा। ठीक है, और इसी के साथ ही साथ साथियों, जब चैनल पर आप लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। ठीक है, और मेरे द्वारा पूरी कोशिश रहेगी कि बेहतरीन से बेहतरीन आपके सामने क्वेश्चंस ले आए जाएँ पूरी ईमानदारी के साथ। और आप लोगों की एक छोटी सा छोटा सा प्रयास रहेगा कि चैनल को अधिक से अधिक मात्रा में सब्सक्राइब भी अवश्य करें। अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है कि उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक क्षेत्रफल वाली आम की फसल है। ठीक है, फलों का राजा आम। ठीक, वैज्ञानिक नाम की अगर बात किया जाए फलों इसके आम की तो क्या हो जाता है, मैंगीफेरा इंडिका। क्या हो जाता है, मैंगीफेरा इंडिका हो जाता है। पहले नंबर पे क्या कह रहा ऑप्शन आपका कह रहा है चौसा, ऑप्शन नंबर दूसरा कह रहा है दशहरी, ऑप्शन नंबर तीसरा कह रहा है लंगड़ा, ऑप्शन नंबर चौथा कह रहा है आपका सफ़ेदा। ठीक, तो देखिए इसमें सर्वाधिक क्षेत्रफल पर आम की किस फसल का उत्पादन होता है वह आपको बताना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर आपका बनने वाला है आम वाला, वह बन जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा आपका दशहरी। कौन सा? ऑप्शन नंबर दूसरा करेक्ट हो जाएगा दशहरी। और आम के लिए जो उत्पादन के लिए जो आपका प्रसिद्ध जिला हो जाता है वो लखनऊ। और लखनऊ में एक जगह है आपकी मलिहाबाद। कौन सी? मलिहाबाद जगह है आपकी लखनऊ में, वहाँ जाइए आम के सीजन में और विभिन्न प्रकार की विभिन्न किस्मों के आप आम का आनंद लीजिए। ठीक है, चलते हैं आगे। अच्छा, लंगड़ा कहाँ पर है? लंगड़ा आपके वाराणसी क्षेत्र में अत्यधिक मात्रा में देखने को मिलता है लंगड़ा आम। ठीक है, लंगड़ा क्या है? लंगड़ा से तात्पर्य यहाँ पर किसी दिव्यांग से मत लीजिएगा, लंगड़ा एक आपकी आम की किस्म हो जाती है। ठीक है, चलते हैं आगे अपने आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है कि राज्य में बब्बर शेर सफारी स्थापित की गई है। ऑप्शन नंबर पहला कह रहा बलरामपुर, ऑप्शन नंबर दूसरा कह रहा महाराजगंज, ऑप्शन नंबर तीसरा कह रहा इटावा, या ऑप्शन नंबर चौथा कह रहा पीलीभीत।
तो राज्य में बब्बर शेर सफारी आपकी कहाँ पर स्थापित की गई है? तो यहाँ इसका जो आपका करेक्ट आंसर बनने वाला है वह हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर तीसरा इटावा। इटावा जनपद के अंतर्गत आपको बब्बर शेर सफारी स्थापित की गई है। ठीक है, चलते हैं हमने आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है निम्नलिखित में से एनटीपीसी संयंत्रों में से कौन गैस आधारित नहीं है। ठीक है, आपको जो नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन है इसमें से जो आपके चार ऑप्शन दिए हैं इसमें से ऐसा कौन सा प्लांट है जो कि आपके गैस पर आधारित नहीं है। गैस पर आधारित नहीं मतलब क्या है कि जो आपकी एनटीपीसी है, ठीक है, या या तो जो अपने ऊर्जा के लिए क्या करती है, ये कोयले का प्रयोग करती है, कोयला से विद्युत बनाई जाती है, या कहीं कहीं पे क्या होता है कि गैस का प्रयोग करके गैस से विद्युत बनाई जाती है। तो अगर औरैया, आंवला और दादरी की बात किया जाए, किसकी, औरैया, आंवला और दादरी की बात किया जाए, तो ये तीनों जो आपकी यूनिट हैं, जो तीनों आपके प्लांट हैं, ये आपके गैस पर आधारित हैं। किस पर आधारित हैं? गैस प्लांट हैं ये तीनों। गैस का उत्पादन करने के बाद यहाँ पर आपकी विद्युत बनाई जाती है। लेकिन अगर टांडा की बात किया जाए, किसकी बात किया जाए, टांडा की बात किया जाए, तो टांडा जो आपका प्लांट है ये कोल आधारित है। किस पर है? कोल बेस्ड है। टांडा हो गया आपका, आपका Feroz Gandhi national thermal power Raebareli को ऊंचाहार में हो गया। ये दोनों आपके क्या हो जाते हैं, यह दोनों आपके कोयले पर आधारित हो जाते हैं। यहाँ पे जो विद्युत बनती है ये कोयले के प्रयोग के बाद बनती है, कोयले से यहाँ पर विद्युत बनाई जाती है। चलते हैं आगे आज के अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है स्कूटर्स इंडिया लिमिटेड स्थित है। ऑप्शन नंबर पहला कह रहा है लखनऊ, ऑप्शन नंबर दूसरा कह रहा है अलीगढ़, ऑप्शन नंबर तीसरा कह रहा है प्रयागराज, या ऑप्शन नंबर चौथा कह रहा है लखनऊ। तो ऑप्शन नंबर पहला कह रहा है कानपुर, ऑप्शन नंबर दूसरा कह रहा है अलीगढ़, ऑप्शन नंबर तीसरा कह रहा है प्रयागराज, या ऑप्शन नंबर चौथा कह रहा है लखनऊ। तो स्कूटर्स इंडिया लिमिटेड आपका कहाँ पर स्थित हो जाता है? तो देखिए, जब आप लखनऊ जाइए, कहाँ जाइए? लखनऊ। और लखनऊ से जब आप जाइए कानपुर लाइन पर, ठीक है, बाई ट्रेन जाइए आप कहाँ पर, कानपुर लाइन पर जाइए, तो आपको एक छोटा सा स्टेशन मिलेगा पिपरसंड। कौन सा स्टेशन मिलता है? पिपरसंड मिलता है। यहीं पर आपको क्या हो जाता है, स्कूटर्स इंडिया लिमिटेड स्थित है। तो लखनऊ के अंतर्गत ये भी पिपरसंड भी आपका आता है। तो स्कूटर्स इंडिया लिमिटेड जो आपका हो जाता है, हालांकि अब ये यूनिट आपकी बंद हो चुकी है, स्कूटर्स इंडिया लिमिटेड आपका कहाँ पर हो जाएगा, यह लखनऊ के अंतर्गत देखने को मिलता है। ठीक है, कितना बढ़िया क्वेश्चन है, आपको लखनऊ के साथ साथ पिपरसंड भी मैंने बता दिया। ठीक, चलते हैं आगे अपने आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है कि प्रसिद्ध नैमिषारण्य तीर्थ स्थित है। ठीक है, ऑप्शन नंबर पहला करा वाराणसी, ऑप्शन नंबर दूसरा करा मिर्जापुर, ऑप्शन नंबर तीसरा करा सीतापुर, या ऑप्शन नंबर चौथा करा प्रयागराज। ठीक, प्रसिद्ध नैमिषारण्य तीर्थ स्थित है। देखिए, जो आपका उत्तर प्रदेश की भूमि है, वैसे पूरा पूरा भारतवर्ष अपने आप में महान है, और उसमें भी जो आपका उत्तर प्रदेश है, विभिन्न जो आपके महापुरुष हुए, आपके ईश्वर जो जन्म अवतार लिए, वो कहाँ लिए? आपके उत्तर प्रदेश में ही लिए। और बहुत ही आपकी पावन नगरी है, आप बहुत ही पावन भूमि है आपके उत्तर प्रदेश की। ठीक है, तो इसी में एक और बहुत बहुत बढ़िया सी कहानी आपके सामने है प्रसिद्ध नैमिषारण्य तीर्थ को लेकर के। इसमें बताना है यह आपके कहाँ पर स्थित हो जाती है। तो याद रखिएगा भैया, ये आपके प्रसिद्ध जो नैमिषारण्य तीर्थ है ये कहाँ पे हो जाता है? आपके सीतापुर में। कहाँ हो जाता है? सीतापुर में हो जाता है। एक कथा के अनुसार इसमें बताया गया कि यहाँ पे अट्ठासी हजार ऋषियों ने, कितने? अट्ठासी हजार ऋषियों ने सामूहिक रूप से यहाँ पर क्या किया था? यज्ञ आदि किया था। ठीक है, अट्ठासी हजार ऋषियों की तपभूमि है कौन सी? आपकी नैमिषारण्य, और यह आपके सीतापुर में देखने को मिलती है। चलते हैं आगे अपने आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर, और आज का अपना नेक्स्ट और आज का हमारा अंतिम क्वेश्चन है कि प्रदेश का कौन सा जिला एससीआर में शामिल नहीं है। बहुत ही शानदार सा क्वेश्चन, बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन है। कौन प्रदेश का कौन सा जिला एससीआर में शामिल नहीं है? ऑप्शन नंबर पहला करा आपका बाराबंकी, ऑप्शन नंबर दूसरा करा रायबरेली, ऑप्शन नंबर तीसरा कह रहा आपका कानपुर, या ऑप्शन नंबर चौथा कह रहा ऑप्शन नंबर चौथा कह रहा आपका सीतापुर। तो आपको बताना कौन सा जिला है जो एससीआर में सम्मिलित नहीं है। अब देखो भैया, एक नई टेंशन की एससीआर क्या है, तो इसके पहले आप लोग एनसीआर का नाम सुने होंगे। क्या नाम सुने होंगे? एनसीआर का नाम सुने होंगे, ठीक है, नेशनल कैपिटल रीजन। और उसी की तर्ज पर, किस पर? उसी की तर्ज पर, एनसीआर की तर्ज पर क्या हुआ कि प्रदेश की योगी सरकार ने यह निर्णय लिया कि अब हम एससीआर बनाएंगे। क्या बनाएंगे? एससीआर बनाएंगे, यानी स्टेट कैपिटल रीजन हम बनाएंगे। इसके अंतर्गत क्या हुआ कि जैसे अपने उत्तर प्रदेश की जो राजधानी है वो लखनऊ में देखने को मिलती है। अब लखनऊ से सटे हुए ठीक सीमा लगाते हुए जितने ज़िले हैं और उनको और लखनऊ को मिलाकर एससीआर का गठन किया गया, ठीक है। तो इसके अंतर्गत क्या है कि लखनऊ सहित आपके छः ज़िले देखने को मिलते हैं। कितने ज़िले? आपके लखनऊ सहित छः ज़िले देखने को मिलते हैं। अब इसमें से कौन सा जिला एससीआर में सम्मिलित नहीं है? ऑप्शन नंबर पहला बाराबंकी, ऑप्शन नंबर दूसरा करा रायबरेली, ऑप्शन नंबर तीसरा कानपुर, या ऑप्शन नंबर चौथा है आपका सीतापुर। तो इसमें जो आपका करेक्ट आंसर बन जाएगा वह आपका ऑप्शन नंबर तीसरा करेक्ट हो जाएगा, कानपुर। क्या हो जाएगा? कानपुर। अच्छा, इसके अंतर्गत जो एससीआर के अंतर्गत आपके जिले सम्मिलित हैं ये कौन कौन से हो जाएंगे, इनके बारे में एक बार देख लिया जाए तो आपका बाराबंकी है, रायबरेली है, सीतापुर है, ठीक है, आपका लखनऊ है। क्या है आपका? लखनऊ है, ठीक है, आपका उन्नाव है। क्या है? उन्नाव है आपका, ठीक है, आपका उन्नाव हो जाता है। उन्नाव के बाद आपका क्या हो जाएगा? बाराबंकी है ही, ठीक है, हरदोई हो जाएगा। क्या हो जाएगा? हरदोई। तो आपका लखनऊ, उन्नाव, हरदोई, बाराबंकी, रायबरेली और सीतापुर, कौन कौन सा? लखनऊ, उन्नाव, हरदोई, बाराबंकी, रायबरेली और सीतापुर, इन छह जिलों को मिलाकर एससीआर का गठन किया गया, स्टेट कैपिटल रीजन का गठन किया गया। इस तरह से आज हम लोग अपने वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस दे UP GK के उनको देखें। उम्मीद करता हूं कि आज की वीडियो आप लोगों को बहुत ही पसंद आई होगी और इसी के साथ ही साथ आप लोग चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब भी अवश्य करेंगे। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, अपना ख्याल रखिएगा।